दोस्तों, क्या आपको पता है कि भाग्य का लिखा कभी नहीं टलता? जो आपके भाग्य में लिखा है वो तो होना ही है। लाखों जतन करके भी आप उसे बदल नहीं सकते। आइए इसको जाने एक पंडित और यमदूत की कहानी के जरिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे हमारी अगली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। आइए शुरू करते हैं। एक गांव में एक बहुत ही ज्ञानी पंडित रहता था। वहां से कई मील दूर एक दूसरे गांव में उसका एक बहुत ही पुराना मित्र रहता था, जो कि बचपन से ही गूंगा और पैर से अपाहिज था, परंतु वह पंडित का बहुत ही अच्छा मित्र था। एक दिन पंडित को अपने मित्र की याद आई और वह उससे मिलने के लिए निकल पड़ा। पंडित अकेला ही चला जा रहा था कि तभी रास्ते में उसे एक व्यक्ति मिला। वो व्यक्ति पंडित के साथ चलने लगा। पंडित को लगा कि चलो एक से भले दो, रास्ता बात करते हुए अच्छे से कट जाएगा। पंडित ने उस व्यक्ति से उसका नाम पूछा तो उसने अपना नाम महाकाल बताया। नाम सुनकर पंडित को थोड़ा अटपटा लगा, परंतु किसी के नाम को लेकर कोई सवाल पूछना पंडित को उचित नहीं लगा। चलते चलते रास्ते में एक गांव आया। उस व्यक्ति ने पंडित से बोला कि तुम आगे चलो, मुझे गांव में कुछ काम है, मैं वह काम पूरा करके तुम्हें आगे मिलता हूं। ऐसा कहकर वह व्यक्ति उस गांव में चला गया। थोड़ी ही देर में उस गांव में खबर फैली कि एक बच्चे की नदी में डूबने से मृत्यु हो गई। जैसे ही यह खबर फैली, उसके तुरंत बाद वह व्यक्ति पंडित के पास आ गया और फिर से साथ चलने लगा। फिर थोड़ी दूर चलकर एक और गांव मिला। पंडित को भूख लग रही थी। वह एक पेड़ के नीचे बैठा और कुछ खाने लगा। तभी उस व्यक्ति ने कहा कि इस गांव में भी मुझे कुछ काम है, जब तक तुम फल खा रहे हो तब तक मैं काम करके आता हूं। ऐसा कहकर वह फिर चला गया। उसके जाने के कुछ देर बाद गांव में खबर फैली कि एक औरत की सांप काटने से मृत्यु हो गई। जैसे ही यह खबर फैली वैसे ही वह व्यक्ति पंडित के पास फिर से आ गया। वे दोनों फिर से चलने लगे। चलते चलते रात हो गई थी। पंडित ने बोला कि अगले गांव में किसी मंदिर में रुककर रात बिताएंगे और फिर सुबह आगे की यात्रा तय करेंगे। दोनों पास के गांव के एक मंदिर में रुके। तभी उस व्यक्ति ने पंडित से कहा कि तुम आराम करो, मैं कुछ काम करके वापस आता हूं। पंडित आराम करने लगा। तभी खबर फैली कि गांव के कुछ घरों में आग लग गई और आग इतनी भीषण थी कि कई सारे लोग उसकी चपेट में आकर मर गए। इस घटना के घटने के तुरंत बाद वह व्यक्ति फिर से पंडित के पास आ गया।
अब पंडित को कुछ गड़बड़ लगने लगी। पंडित ने सोचा कि महाकाल जब भी कोई काम करने जाता है वहां कुछ न कुछ अनहोनी जरूर होती है। परंतु पंडित ने रात में उससे कुछ नहीं कहा। सुबह दोनों अपने गंतव्य के लिए फिर से चल पड़े। पंडित के मन में पिछले दिन की सारी घटना चल रही थी। पंडित ने महाकाल से पूछ ही लिया कि तुम जहां भी जाते हो वहां कुछ ना कुछ अनहोनी जरूर हो जाती है, ऐसा क्यों? महाकाल ने जवाब दिया कि वह एक यमदूत है और जिस किसी की भी आयु समाप्त हो जाती है वह उनके प्राण हरण करने आता है। पंडित ने इस बात पर आशंका जताते हुए कहा कि यदि तुम सचमुच यमदूत हो तो बताओ कि अगली मृत्यु किसकी होने वाली है। महाकाल ने जवाब दिया कि अगली मृत्यु तुम्हारे उसी मित्र की होने वाली है जिससे तुम मिलने जा रहे हो और उसकी मृत्यु तुम्हारी वजह से ही होगी। यह सुनकर पंडित घबराया और सोचा कि यदि यह सच में यमदूत है तो इसकी बात सच होगी, इसलिए अच्छा यही होगा कि वह अपने मित्र से मिले बिना ही वापस लौट जाए। कम से कम वह तो अपने मित्र के मृत्यु का कारण नहीं बनेगा। तभी महाकाल बोला कि तुम जो सोच रहे हो उससे कुछ नहीं होगा, क्योंकि यह नेति है और नेति को कोई नहीं टाल सकता। अब पंडित को यकीन हो गया था कि उसके मन की बात जान लेने वाला कोई साधारण मनुष्य नहीं हो सकता, बल्कि यह सच में यमदूत ही है। फिर भी पंडित ने निर्णय लिया कि वह अपने मित्र से मिले बगैर ही वापस चला जाएगा। ऐसा सोचकर वह वापस मुड़ा और अपने गांव की तरफ चलने लगा। परंतु पंडित के मित्र ने उसे देख लिया था और उसे यह बिल्कुल समझ नहीं आया कि पंडित यहां तक आकर भी बिना उससे मिले वापस क्यों जा रहा है। बचपन से ही गूंगा होने के कारण वह पंडित को पीछे से आवाज देकर बुला ना सका। वह पंडित के पीछे पीछे भागने लगा, परंतु अपाहिज होने के कारण वह पंडित तक पहुंच नहीं पा रहा था। काफी दूर चलने के बाद पंडित को प्यास लगी और वो एक नदी के पास रुककर पानी पीने लगा और थोड़ा आराम करने लगा। तभी उसने देखा कि उसका मित्र अपनी पूरी ताकत लगाकर एक पैर से किसी तरह भागता हुआ बड़ी तेजी से उसकी तरफ आ रहा है। वह हैरान हो गया और अपने मित्र की तरफ बढ़ा। दोनों एक दूसरे के पास पहुंचे ही थे कि तभी पंडित का मित्र जमीन पर गिरा और मर गया। पंडित को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। तभी पंडित के मित्र के प्राण को ले जाने वहां महाकाल आ गया। पंडित ने महाकाल से पूछा कि ऐसा कैसे हुआ। तब महाकाल ने पंडित को बताया कि तुम्हारे मित्र ने तुम्हें वापस जाते देख लिया था और वहीं से वह तुम्हारे पीछे पीछे भागता हुआ आ रहा था।
उम्र हो जाने के कारण तुम्हारा मित्र इतना कष्ट सह नहीं पाया और हृदयघात से उसकी मृत्यु हो गई। इस तरह से अपने मित्र की मृत्यु का कारण तुम खुद ही बने। पंडित बहुत दुखी हो गया। फिर अपने आप को समझाया कि मृत्यु तो सभी की तय है, जो भी इस संसार में आया है उसे एक ना एक दिन जाना ही है। तभी पंडित के मन में एक सवाल उठा और उसने महाकाल से पूछा, क्या तुम बता सकते हो कि मेरी मृत्यु कब होगी? महाकाल ने कहा कि किसी भी सामान्य जीव के लिए यह जानना उपयुक्त नहीं है, परंतु क्योंकि तुम ज्ञानी हो और तुम यह भी समझते हो कि हर किसी की मृत्यु तय है, इसलिए मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि तुम अपनी मृत्यु के बारे में जानकर दुखी नहीं होगे। ऐसा कहकर महाकाल ने पंडित को बताया कि तुम्हारी मृत्यु आज से छह महीने बाद आज ही के दिन किसी दूसरे राज्य में फांसी लगने से होगी। और सबसे आश्चर्य की बात यह है कि तुम खुशी खुशी फांसी को स्वीकार कर लोगे। यह कहकर महाकाल वहां से चला गया। पंडित ने पास के गांव वालों के साथ मिलकर अपने मित्र का अंतिम संस्कार किया और अपने गांव की तरफ चल पड़ा। हालांकि पंडित ज्ञानी था, परंतु अपने मृत्यु की बात जानकर कोई भी व्यक्ति व्यथित होगा तो पंडित भी थोड़ा परेशान था। पंडित ने सोचा कि उसे यह बात राजा को बतानी चाहिए, क्योंकि पंडित विद्वान था, इसलिए उसके राज्य का राजा भी पंडित को जानता था। पंडित को पूर्ण विश्वास था कि राजा और उसके मंत्री मिलकर कोई न कोई तरीका जरूर निकाल लेंगे। पंडित ने राजा को सब कुछ बताया। राजा ने अपने मंत्रियों से परामर्श किया। मंत्रियों ने बोला कि महाकाल के मुताबिक पंडित की मृत्यु किसी दूसरे राज्य में फांसी लगने से होगी। यदि पंडित अपने राज्य से कहीं बाहर ही ना जाए तो इससे बच सकता है। राजा और पंडित को यह सुझाव सही लगा। पंडित ने मंत्रियों की बात मान तो ली, परंतु उसे महाकाल की एक बात बार बार याद आती रही कि नियति को नहीं टाला जा सकता। इस वजह से पंडित हर समय डरा सहमा रहता था। डर के कारण उसे ढंग से नींद भी नहीं आती थी। धीरे धीरे समय बीतता गया और पंडित की मृत्यु का समय नजदीक आता गया। ठीक से नींद ना पूरी होने की वजह से पंडित को नींद में चलने की बीमारी लग चुकी थी। जिस दिन पंडित की मृत्यु होनी थी, उसके एक दिन पहले पंडित नींद में चलकर राजा के सबसे तेज घोड़े पर सवार होकर दूसरे राज्य में पहुंच गया। और वो न सिर्फ दूसरे राज्य में पहुंचा, बल्कि दूसरे राज्य के राजा के महल के अंदर चला गया। रात्रि की अंतिम पहर होने के कारण सारे सिपाही नींद में थे और इस तरह पंडित राजा के शयन कक्ष में पहुंच गया।
और जहां राजा और रानी सोए थे वहां सो गया। सुबह हुई और जब उस राजा ने पंडित को रानी के बगल सोया पाया तो बहुत क्रोधित हुआ। पंडित को गिरफ्तार कर लिया गया और दरबार में पेश किया गया। पंडित को तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। उसे पता ही नहीं चला कि उसे नींद में चलने की बीमारी कब लग चुकी थी। जैसे ही पंडित को दरबार में पेश किया गया, राजा ने उसे फांसी की सजा सुना दी। परंतु पंडित ने एक बार राजा से उसकी बात सुनने की गुहार की। राजा पंडित की बात सुनने को तैयार हो गया। तब पंडित ने सारा हाल कह सुनाया। किसी को भी इस बात पर यकीन नहीं हो रहा था। तो पंडित ने कहा कि आप खुद सोचिए राजन कि मैं आपकी शयन कक्ष तक पहुंच गया और आपके पहरेदारों ने मुझे रोका भी नहीं। कोई भी साधारण व्यक्ति राजा के शयन कक्ष तक कैसे पहुंच सकता है और राजा की उपस्थिति में रानी के बगल कैसे सो सकता है? राजा को पंडित की बात सही लगी। राजा ने सिपाहियों को भेजकर पंडित के राजा से पता करवाया तो बात की पुष्टि हुई। परंतु दूसरे राज्य के राजा ने पंडित को पहले ही फांसी की सजा सुना दी थी। तो अगर पंडित को फांसी नहीं दी गई तो राजा के कथन का अपमान होगा और अगर फांसी दी गई तो पंडित की बिना वजह ही मृत्यु होगी। इस बात पर राजा के मंत्री ने बोला कि महाराज, पंडित को एक कच्चे सूत के धागे से फांसी लगवा दीजिए। इस तरह से आपके कथन का मान भी रह जाएगा और पंडित की मृत्यु भी नहीं होगी। राजा को यह सुझाव पसंद आया और पंडित भी बहुत खुश था कि वह मृत्यु से बच गया। पंडित के लिए कच्चे धागे के सूत का फंदा बनाया गया। नियमानुसार पंडित को फांसी पर चढ़ाया जाने लगा। सभी खुश थे कि इस तरह से राजा की बात का मान भी रह जाएगा और पंडित भी बच जाएगा। पंडित को भी पूर्ण विश्वास था कि उसने मृत्यु को टाल दिया है, इसलिए वह खुशी खुशी फांसी पर चढ़ने लगा, जैसा कि महाकाल ने कहा था। जैसे ही पंडित को फांसी दी गई, सूत का धागा तो टूट गया, परंतु उस धागे से पंडित के गले की एक नस कट गई। पंडित जमीन पर गिर गया और उसकी मृत्यु हो गई। किसी को भी यकीन नहीं हो रहा था कि सूत के धागे से किसी की मृत्यु कैसे हो सकती है, परंतु यह तो हो चुका था। नीति ने अपना काम कर दिया था और पंडित की मृत्यु हो चुकी थी। हम कुछ भी कर ले, भाग्य का लिखा कभी नहीं मिटा सकते, इसलिए किसी को भी ईश्वर ने भविष्य जानने की क्षमता नहीं दी है।
आप खुद ही सोचिए कि यदि उस पंडित को अपना भविष्य नहीं पता होता तो अपना जीवन अच्छे से व्यतीत करता, ना कि डर डर कर। तो दोस्तों, आप सभी अपने जीवन में भविष्य के बारे में चिंता ना करते हुए अपने वर्तमान को अच्छे से जिएं, क्योंकि भाग्य में जो लिखा है वह तो होगा ही, उसे कोई नहीं मिटा सकता। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को।